नमस्कार। चलिए आज हम यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्ज़ाम 2022 में पूछे गए हिस्ट्री के प्रश्न जो हैं वो देखेंगे और यहाँ पे आपके सामने मैं उनका जो है सॉल्यूशन जो है वो प्रस्तुत करूँगा। तो कोशिश करेंगे कि सभी को जो है बारीकी से एक बार क्वेश्चन को समझें और उसके साथ ही उनके आंसर सॉल्यूशंस तक जो है हम पहुँचे, ठीक है। तो देखिए हिस्ट्री के क्वेश्चन जो हैं वो ज़्यादातर स्टूडेंट से मैंने पूछा तो उन्होंने कहा कि डिफ़िकल्ट है, पर मुझे ऐसा लगा नहीं कि इस बार जो पूछे गए क्वेश्चन थे ज़्यादा डिफ़िकल्ट थे, ठीक है। एक बार नज़र मारते हैं जो इस बार के पूछे गए सवालों पर। फिफ्थ जून को हुआ था ये एग्ज़ाम और देखिए ये है पहला क्वेश्चन, देख लेते हैं एक बार, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये देखिए इसमें जो पहला सवाल पूछा गया है इसको हम आ, आप इसको समझ सकते हैं कि हिस्ट्री और ज्योग्राफी का एक मिक्स सवाल है, ठीक है। क्वेश्चन है द टर्म लेवांट, ठीक है। क्वेश्चन क्या है? The term Levant often heard in the news is रफली corresponds to which of the following regions. तो ये किस रीजन के बारे में बात कर रहा है? फर्स्ट ऑप्शन में कहता है region along the eastern Mediterranean shores, यानी भूमध्य सागर के ईस्टर्न साइड का जो कोस्टल रीजन है उसको कहा जा रहा है, ठीक है। दूसरा कहता है region along the North African shore stretching from Egypt to Morocco. दूसरा कहता है ईस्ट अफ्रीकन शोर्स जो इजिप्ट से मोरक्को तक स्ट्रेच है उसके बारे में uh, उसका नाम है लेवांट, ठीक है। या फिर जो पर्शियन गल्फ और हॉर्न ऑफ अफ्रीका का रीजन है इसको कहा जाता है लेवांट, ठीक है। चौथा ऑप्शन कहता है पूरा entire coastal area of Mediterranean Sea, भूमध्य सागर के सभी तट, चाहे यूरोप से लगने वाला कोस्ट, चाहे एशिया से लगने वाला कोस्ट, चाहे अफ्रीका से, क्योंकि मेडिटेरेनियन सी तीनों से कोस्ट शेयर करती है, तो वो सभी जो है वो लेवांट रीजन के नाम से जाने जाते हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें जो आपका करेक्ट आंसर है ना वो है ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। ऑप्शन नंबर वन आपका इसमें करेक्ट है। क्यों, एक बार मैं आपको दिखा देता हूं यहाँ पे, ये देखिएगा, ये देखिए यहां पर ये जो पार्ट दिख रहा है आपको इसमें, ये ये है आपका मेडिटेरेनियन, और मेडिटरेनियन के ये ईस्टर्न साइड पे, आप ये देख लो, ये ईस्टर्न साइड पे सारा ये वाला पार्ट जो है ये लेवांट कहलाता है। अब इसमें कौन कौन से देशों के आज जो मॉडर्न डे देश है, इसमें कौन कौन से देशों के हिस्से देखो, इजिप्ट का ये ये इलाका, ठीक है, ये इजिप्ट का रीजन है जो थोड़ा सा जो इस तरफ है, ठीक है, सिनाई पेनिनसुला के नाम से हम इसे जानते हैं। ये एक देश है यहाँ पे, ये इजराइल है, यहाँ पे ये जॉर्डन है, ये वाला जो अभी मैंने मार्क किया जॉर्डन है, ठीक है। उसके अलावा इसमें बीच में सीरिया है, एक देश सीरिया है, और इधर लेबनान है, ठीक है। उसके अलावा इधर कुछ हिस्सा जो है वो इराक का है और ऊपर कुछ हिस्सा टर्की का है। तो ये सब जो है ये लेवांट के नाम से जो है ये जाना जाता था। एक हिस्टोरिकल रीजन है, इसीलिए ये, इसीलिए मैंने इस सवाल को जो है हिस्ट्री के सवालों में जो है वो रखा है, ठीक है, क्योंकि एक हिस्टोरिकल रीजन है, लेवांट एक हिस्टोरिकल नेम है जो इस रीजन को दिया गया था, और ये पूरा रीजन है जो ईस्टर्न साइड पे मेडिटेरेनियन सी के, ये कहलाता है लेवांट, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Next question, consider the following freedom fighters, ठीक है, consider the following freedom fighters, और इसमें तीन नाम दिए हुए हैं हमारे पास, बरिंद्र कुमार घोष, जोगेश चंद्र चैटर्जी और रास बिहारी बोस। और पूछा क्या गया है कि who of the above was were actively associated with the Ghadar party. Ghadar party आप जानोगे तो इसको कहा जाता था Hindi association of the Pacific coast, और बनाई गई थी, आ, देखो बेसिकली ये एक्टिवली काम करती थी यूएस और कनाडा में, और यूएस और कनाडा में मौजूद सिख गुरुद्वारों से ये ऑपरेट करते थे। गदर पार्टी से जुड़े हुए लोगों में अब यहाँ पे जो नाम दिए हुए ना, ये पहला है बरिंद्र कुमार घोष और जोगेश चंद्र चटर्जी। ये दोनों ही नाम ना अनुशीलन समिति से जुड़े हुए हैं और दोनों बहुत हद तक एसोसिएटेड थे हमारे औरबिंदो घोष साहब से। लेकिन उसके बाद आ जाते हैं रास बिहारी बोस। रास बिहारी बोस एक्चुअली इन्होंने 1912 में लॉर्ड हार्डिंग के ऊपर एक बॉम्ब फेंक दिया था। जब लॉर्ड हार्डिंग, जब एक तरीके से ना ब्रिटिश किंग की जो है क्राउनिंग कराई जा रही थी इंडिया में, और उस समय वॉइसरॉय थे लॉर्ड हार्डिंग। लॉर्ड हार्डिंग से जो है नाराज थे, भारतीय पक्ष जो है वो काफ़ी नाराज था। इसी नाराजगी के चलते रास बिहारी बोस ने जो है दिल्ली में उनके ऊपर बॉम्ब फेंक दिया था जब वो एक हाथी की सवारी कर रहे थे। तो लॉर्ड हार्डिंग के ऊपर बॉम्ब फेंकने वाले रास बिहारी बोस उसके बाद जो है, क्योंकि उन्हें पता था कि इस केस में पुलिस उनका पीछा करेगी, ब्रिटिश पुलिस, और फिर वो देश छोड़कर भाग गए थे, ठीक है। और उस केस में, हार्डिंग बॉम्ब केस में जो है कई और लोग जो हैं उनको पकड़ लिया गया था, लेकिन रास बिहारी बोस जो है वो निकल के भाग गए थे। रास बिहारी बोस जा पहुँचे कनाडा, कनाडा से फिर यूएस, और वहाँ पे वो एक्टिव मेंबर बन गए गदर पार्टी के, ठीक है। तो गदर पार्टी से एसोसिएटेड यहाँ पे अगर कोई व्यक्ति दिखाई पड़ता है तो वो रास बिहारी बोस है। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा थ्री ओनली, ठीक है, ये आपका करेक्ट आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है इन मेडिवल इंडिया, देखो अब मध्यकालीन भारत से एक सवाल है, मेडिवल इंडिया से। द टर्म फनम, ठीक है, the term fanum referred to, fanum जो शब्द है वो किस चीज के लिए इस्तेमाल किया जाता था मध्यकालीन भारत में, मेडिवल इंडिया में? क्लोथिंग के लिए, कॉइन्स के लिए, ऑर्नामेंट्स के लिए और वेपन्स के लिए। मैंने आंसर तो ये डाला ही हुआ है, ये आपको दिख ही रहा है, मतलब कॉइन्स, बेसिकली इसका आंसर क्या है, कॉइन्स है। कॉइन्स के लिए ये शब्द यूज किया जाता था। त्रवनकोर रियासत, जहाँ पे मॉडर्न डे केरला है, वहाँ पे त्रवनकोर रियासत थी उसके दक्षिणी सिरे में, ठीक है, दक्षिणी हिस्से में, और वहाँ पर 1800s में त्रवनकोर रियासत द्वारा शुरू किए गए थे ये सिक्के जिनका नाम था फनम। फनम और चक्रम त्रवनकोर कॉइन्स थे। ये उस कॉइन की एक बैक साइड दिखाई गई है और ये वाली फ्रंट साइड दिखाई गई है, ठीक है। तो फनम और चक्रम क्या थे? ये कॉइन्स थे मेडिवल इंडिया में जो है, जो यूज हुए। अब देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। In the Government of India Act 1919, Government of India Act 1919 के अनुसार functions of provincial government were divided into reserved and transferred subjects, ठीक है। अब देखो जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट थी, जो जब अंग्रेज भारत में आए थे तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के अनुसार ना उन्होंने क्या किया था, एक सिस्टम बना लिया था, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को कुछ जो सब्जेक्ट मैटर्स हैं वो ट्रांसफर किए जाएँगे, बाकी जो है वो वाइसरॉय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल अपने लिए रिजर्व रखेगी, और रिजर्व और ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट्स जो है ये सिस्टम बना था। अब ये बहुत हद तक आप इसको पॉलिटी में भी जो है ले सकते हो इस सवाल को। तो इस सवाल में अब एक आपको बता देता हूँ कि ये पहले तीन ऑप्शंस जो आप देख रहे हो, administration of justice, local self government and land revenue, ये तीनों जो है ये आ, आ, इसमें जो है रिजर्व्ड सब्जेक्ट की तरह जो है वो रखे गए थे, ठीक है। और आ, इसमें आपका ऑप्शन जो आएगा वो आएगा आ, आपका आंसर आएगा ए, ठीक है, A will be your correct answer, ठीक है। तो A will be your correct answer for this question, ठीक है। चलिए जल्दी से आगे बढ़ते हैं।
Next, with reference to Indian history consider the following text. अब भारतीय इतिहास के संदर्भ में ये कुछ बुक्स के नाम दिए गए हैं, कुछ कुछ एंशिएंट वर्क्स के नाम दिए गए हैं। तो आपको ये बताना है कि इनमें से जैन टेक्स्ट कौन कौन से, which of the above are Jain text, ठीक है। तो ये पूछा गया सवाल में। जो नाम दिए गए यहाँ पे है नेटी पकड़ना, परिशिष्टी परिशिष्ट परवाना और अवदान शटका, ठीक है। और एक चौथा है त्रिशटी लक्षणा महापुराण। अब मैं आपको बता दूं, देखो इसमें से जो है दो ऑप्शंस करेक्ट है, दो ऑप्शन करेक्ट है और दो ऑप्शंस वाला ना देखो इतना हिंट ही बहुत है, मैंने जितना बोला उससे यही कर, लेकिन चलो आंसर तो मैंने बता दिया, फिर भी इसका सोल्यूशन कर लेते हैं। नेटी पकड़ना बुद्धिस्ट टेक्स्ट है, ये जैन टेक्स्ट है written by famous scholar Hemchandra, ठीक है, फेमस जैन स्कॉलर हेमचंद्र ने लिखे थे। ये भी फिर एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट है, ठीक है। और बच गया त्रिषष्टि लक्षणा महापुराण, ये एक मेजर जैन टेक्स्ट है, मेजर जैन टेक्स्ट है, महापुराण है ना, महापुराण, तो मेजर जैन टेक्स्ट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट जैन टेक्स्ट में से है। तो इसका करेक्ट आंसर आ गया सेकंड एंड फोर्थ, ठीक है। तो ये अभी मैंने आपको बता ही दिया, सेकंड एंड फोर्थ इसमें करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है जी। तो ये हो गया हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। अब नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है with reference to Indian history consider the following pairs. अब आपको ना ये वाले सवाल काफी देखने को मिले हैं इस बार कि ये पूछा गया how many pairs given above are correctly matched, ठीक है। तो ये ये मैच द फॉलोइंग पूछने का एक नया तरीका है और इसमें ये पूछा जाता है कि कितने पेयर्स जो यहाँ पे दिखाए गए हैं वो सही तरीके से मैच किए गए हैं, ठीक है। तो एक बार मैं आपको दिखा देता हूं, यहाँ पे लिखा Arya Deva, Arya Deva is a Jain scholar, Dignaga is a Buddhist scholar और Nath Muni is a Vaishnav scholar. तो अब एक बार देख लेते हैं, आर्य देवा बुद्धिस्ट स्कॉलर है, महायाना बुद्धिज्म से जुड़े हुए, ठीक है। दिग्नागा भी एक बुद्धिस्ट स्कॉलर रहे और नाथ मुनि एक वैष्णव स्कॉलर रहे, ठीक है। लेकिन यहां ऑप्शन में क्या दिया था, यहां दिया था फर्स्ट वाले में जैन स्कॉलर दिया हुआ है, पर ये तो बुद्धिस्ट स्कॉलर है। उसके अलावा दिगनागा करेक्ट दिया हुआ है, ठीक है। अब ये वाला ऑप्शन जो है ना आपका रॉन्ग हो गया, ये वाला करेक्ट है और ये वाला करेक्ट है, ये दोनों करेक्ट है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि दो पेयर्स सेकंड और थर्ड करेक्टली मैच्ड है और यहाँ पे आपका ओनली टू पेयर्स वाला ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि पूछा गया था how many pairs given above are correctly matched, ठीक है। तो करेक्टली मैच्ड में आ गए only two pairs, second and third are correctly matched, first is not, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। ये देखो, ये सवाल संशय पैदा करने वाला है, क्योंकि मेरे हिसाब से ये जो क्वेश्चन पूछा गया इसमें थोड़ा सा डाउट है। डाउट क्या है? क्योंकि जहाँ तक मैंने जो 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 अपनी रिसर्च की और टेक्स्ट जो खंगाले तो उसके हिसाब से जो आंसर जो निकल के आता है वो ऑप्शन में है ही नहीं। फिर भी देख लेते हैं थोड़ा बहुत क्या चेंज इसमें हो सकता है। देख, मुझे नहीं पता किन सोर्सेज से यूपीएससी ने इस क्वेश्चन को फ्रेम किया है, लेकिन मेरे हिसाब से इसमें जो ऑप्शन आना चाहिए था वो कुछ और आना चाहिए था, ठीक है। एक बार पढ़ लेते हैं क्वेश्चन को। With reference to Indian history consider the following statements. तो स्टेटमेंट फर्स्ट क्या है? First Mongol invasion of India happened during the reign of Jalaluddin Khilji. ये पहला आक्रमण भारत पर मंगोल आक्रमण जो हुआ था वो जलालुद्दीन खिलजी के समय में हुआ था, ठीक है। उसके बाद सेकंड ऑप्शन कहता है कि during the reign of Alauddin Khilji, जब अलाउद्दीन खिलजी का राज था तो मंगोल असॉल्ट या marched up to Delhi and besieged the city. तो इसमें क्या कह रहा है कि इस समय में मंगोल्स जो है वो दिल्ली तक आ गए, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी के समय पे मंगोल्स का जो हमला था वो बढ़ते बढ़ते दिल्ली तक आ पहुँचा और उन्होंने दिल्ली पे सीज भी डाल दिया था। सीज मतलब दिल्ली का घेरा लगा लिया, ठीक है। और सीज ज्यादातर किलों को जीतने के लिए या किसी शहर को जीतने के लिए लगाया जाता था। एक पूरे किले की आसपास जो है वो फौज जो है वो घेरा लगा लेती थी और कोशिश ये होती थी कि अंदर बैठी हुई फौज को सरेंडर करने पे मजबूर किया जाए, उनकी सप्लाईज कट करके, ठीक है। उनका खाना पीना, आम सप्लाई, हर तरीके की सप्लाई जो बाहर से आ सकती है उनको मदद, वो सब जो है वो काट दी जाए और इसके जरिए दबाव बनाकर सरेंडर कराया जाए, ठीक है। तो चलो तीसरा, Muhammad bin Tughlaq temporarily lost the portions of north west of his kingdom to Mongols, ठीक है। अब ये क्या है कि मोहम्मद बिन तुगलक कह रहे हैं, मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में कहा गया है कि उन्होंने ना कुछ समय के लिए अपनी टेरिटरी जो है वो मंगोल्स द्वारा गंवा दी थी, ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि भाई कुछ जो आ, आ, कुछ टेरिटरी जो है मंगोल्स ने जब मोहम्मद बिन तुगलक के समय पे आक्रमण किया तो कुछ टेम्परेरी रूप से उनसे जो है वो छीन ली थी। अब मैं आपको इसके सॉल्यूशन पे ले चलता हूँ। सॉल्यूशन क्या कहता है?
इसमें ऑप्शन देखो ना, देखो फ़र्स्ट ऑप्शन के लिए मैं बता देता हूँ, फ़र्स्ट मंगोल इन्वेजन जलालुद्दीन खिलजी के समय पे हुआ। तो ये ये यहाँ पे देखो, अगर आप इसको पढ़ोगे तो इसमें से आंसर निकल आएगा। इसमें लिखा है कि मुस्लिम नेगुडरी गवर्नर अब्दुल्ला, जो चागताई खान के ग्रेट ग्रैंडसन थे, उन्होंने पंजाब पे हमला किया था 1292 में, जो उस समय ऑब्वियसली बारह में पंजाब के रीजन्स किसके कंट्रोल में थे? जलालुद्दीन खिलजी। 1290 से लेकर 1296 तक दिल्ली के सुल्तान रहे थे जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी के अंकल और उनके जो ससुर भी, ठीक है। तो तो अब इसमें देखो कि उल्गू खान जो थे वो उनको हरा दिया गया, ठीक है, और खिलजी सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी ने उन्हें हरा दिया और 4000 मंगोलों को कैप्टिव बना लिया और इस्लाम में कन्वर्ट करके न्यू मुस्लिम्स बनाकर उन्हें दिल्ली ले आए, ठीक है। और जो जहाँ पे इन मुस्लिम्स को बसाया गया, ये जो नए मुस्लिम थे जो मंगोलों को कन्वर्ट किया गया, उसे बाद में मुगलपुरा या मंगोलपुरी के नाम से जाना गया, ठीक है। तो चागताई जो ट्यूमेंस थे उन्हें फिर बाद में भी कई बार 1296-97 में हराया गया। 1296-97 में इनको हराने वाले अगले खिलजी सुल्तान थे जिनका नाम था अलाउद्दीन खिलजी। तो अलाउद्दीन खिलजी ने भी डिफीट किया, जलालुद्दीन खिलजी ने भी किया। तो इस हिसाब से पहला अटैक ऑलमोस्ट 1292 में हुआ था। इससे पहले भी अगर कोई अटैक है तो आ, कि भाई आ, तो ज्यादा सोर्सेज में ये मेंशन नहीं है, अगर कोई है तो मैं कह नहीं सकता क्योंकि मैंने जितने सोर्सेज खंगाले हैं उसके हिसाब से 1292 जलालुद्दीन खिलजी के समय में पहला अटैक हुआ था। तो फ़र्स्ट ऑप्शन मुझे ठीक नजर आता है। तो अगर फ़र्स्ट ऑप्शन ठीक है तो अगर आप एलिमिनेटिंग मेथड पे जाओगे तो ए और सी ऑप्शन बनेंगे, ठीक है। दूसरे पे आते हैं, during the reign of Alauddin Khilji one Mongol assault march up to Delhi and besieged the city, ठीक है। तो दूसरा कहता है कि भाई अलाउद्दीन खिलजी के समय पे मंगोल असॉल्ट जो है वो इतना बढ़ता चला गया कि वो दिल्ली तक आ गया और उन्होंने सिटी पे कब्जा कर लिया। यहाँ थोड़ा सा खेल है, सीज और बिसीज का खेल मुझे लगता है अगर कहीं खेला है यूपीएससी ने तो कुछ शब्दों का हेर फेर किया गया है। यहाँ पे देखो कि दूसरे वाले ऑप्शन में कहते हैं कि सीज, सीज तो किया था, देखो मंगोलों ने आसपास जो है वो सीज तो डाला था, ठीक है। और 1302 1303 में अलाउद्दीन खिलजी का रूलिंग पीरियड था 1296 से लेकर 1316 तक। उस समय में सीज तो डाला गया था, लेकिन कब्जा किया गया था या नहीं?
ये नहीं हुआ था, कब्जा कभी नहीं किया गया था। तो ये शायद इस वजह से जो है ये खेल किया है इन्होंने। और तीसरा ऑप्शन है Muhammad bin Tughlaq temporarily lost portions of north west of his kingdom to Mongols. तो मोहम्मद बिन तुगलक जो है, पहला वाला यहाँ देखो, चागताई मंगोल्स के जो लीडर थे तरमाशरिन, इन्होंने एक एनवॉय भेजा था दिल्ली और पीस टॉक्स करने के लिए भेजा गया था। इससे पहले ये कुछ इलाके मुल्तान और आसपास के जो हैं वो अपने कब्जे में ले चुके थे, बिसीज कर चुके थे, ठीक है, उन पे कब्जा कर चुके थे। और बाद में जो है वो पीस टॉक्स के लिए उन्होंने मोहम्मद बिन तुगलक के पास जो है एक एनवॉय भेजा था। तो इसका मतलब क्या है कि टेम्परेरी पीरियड के लिए जो है, जो मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी टेरिटरी जो है वो गवाई थी। लेकिन सीज और बिसीज की डिफरेंस की वजह से मेरे हिसाब से इसमें करेक्ट आंसर आएगा वन एंड थ्री, ठीक है। तो वन एंड थ्री, तो ये आपका इसमें करेक्ट होना चाहिए, ठीक है। और अगर ये डिफरेंस ना होता, सिर्फ सीज होता, तो फिर शायद इसमें ऑप्शन आता तीनों करेक्ट, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट, अब ये क्वेश्चन जो है ये आ, ये भी जो है मेडिवल हिस्ट्री से पूछा गया एक सवाल है। मेडिवल हिस्ट्री काफी दिखी है, वरना स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि मेडिवल हिस्ट्री को बहुत ज्यादा इग्नोर करते हैं, छोड़ देते हैं उसको, ना तो उसके उसका आर्ट एंड कल्चर वाला पार्ट ज्यादा अच्छे से करने की कोशिश करते हैं, ना क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस अच्छे से करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अब उसमें से सवाल अच्छे खासे पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो ये देखो आ, सवाल है कि who of the following were known as Kuladara. Kuladara किसे कहते थे? तो ये है ऑप्शन है अरब मर्चेंट्स, कलंदर्स, पर्शियन कैलीग्राफिस्ट या सईद। तो अरब व्यापारी एक, कलंदरिया एक ऑर्डर था, सूफी ऑर्डर, पर्शियन कैलीग्राफ्स मतलब जो लिखने वाले जो पर्शियन कैलीग्राफर्स थे, जो अलग अलग सुंदर हैंडराइटिंग्स में लिखते थे वो, या फिर चौथे सईद। सईद कौन होते हैं मैं आपको बता देता हूँ। सईद होते थे जो डिसेंडेंट्स हुआ करते थे प्रॉफिट मोहम्मद के, उनके लिए एक शब्द इस्तेमाल किया जाता था सईद, और उन्हीं को कुलादरा भी कहा जाता था, ठीक है। तो प्रॉफिट के डिसेंडेंट्स के लिए जो है, प्रॉफिट के डिसेंडेंट, प्रॉफिट मतलब मैसेंजर, प्रॉफिट देखो कौन थे, प्रॉफिट मोहम्मद की बात कर रहा हूं मैं, जिनसे इस्लाम की शुरुआत हुई थी, और उनके जितने डिसेंडेंट्स थे उन्हें सईद या कुलादरा कहा जाता, ठीक है। चलो, तो इसमें इस वाले में आपका सही करेक्ट ऑप्शन क्या हो गया, सईद इसमें आपका करेक्ट ऑप्शन हो गया, ठीक है। चलो नेक्स्ट, फिर मॉडर्न हिस्ट्री का एक सवाल। With reference to Indian history, consider the following statements. पहला ऑप्शन देखना, the Dutch establishment, Dutch established their factories, warehouses on the east coast of land granted to them by Gajapati ruler. पहला कहता है कि डच, डच एक्चुअली हॉलैंड या नीदरलैंड से आई हुई लोगों को कहते हैं, और, अ, ये जो थे इनके बारे में ये कहा गया है पहली स्टेटमेंट पे कि ईस्ट कोस्ट पे जब उन्होंने, अ, अपनी फैक्ट्रीज एस्टैब्लिश की तो उसमें से ज़्यादातर लैंड्स जो है वो गजपति रूलर्स के द्वारा जो है वो उन्हें ग्रांट में दी गई थी। गजपति आंध्र प्रदेश के इलाके में रूल करने वाले रूलर्स थे। और दूसरा ऑप्शन कहता है कि अफान, अफोंसो डी अल्बकर्क जो है उन्होंने बीजापुर के सुल्तान से गोवा जो है वो हासिल किया था या उस पर कब्जा हासिल किया था। तीसरा कहता है इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है उसने एक फैक्ट्री एस्टैब्लिश की थी मद्रास पे on a plot of land leased from representative of Vijayanagar Empire. ठीक है, देखो पहला ऑप्शन करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है, पहला वाला ऑप्शन करेक्ट है। अब मैं एक बार इसको हटा के, हाँ पहला वाला ऑप्शन आपका करेक्ट है कि, अ, गजपति रूलर्स द्वारा दी गई लैंड्स पर ही डच ने अपनी फैक्ट्रीज एस्टैब्लिश की थी शुरुआती ईस्टर्न कोस्ट पे खास तौर पे। और उसके अलावा अफोंसो डी अल्बकर्क जो हैं वो, अ, पुर्तगाली गवर्नर थे भारत में। 1510 में उन्होंने बीजापुर के सुल्तान से गोवा का जो है कंट्रोल हासिल किया था। ये भी ठीक स्टेटमेंट है। तीसरा, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी या ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है उसने मद्रास में एक फैक्ट्री लगाई थी from a, uh, on a plot of land lease from representative Vijayanagar empire. यहाँ ये गलत हो गया, ठीक है। तो, अ, ऐसा नहीं था, ठीक है, विजयनगर एम्पायर के किसी रिप्रेजेंटेटिव से कोई प्लॉट लिया हो ऐसा नहीं था। ये थोड़ा सा यहाँ पर जो है ये, ये बात सही है कि पहले वहाँ पे विजयनगर एम्पायर एग्जिस्ट करता था, लेकिन ये स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। ऐसा कोई प्लॉट था या जिसके ऊपर जो है उन्होंने वो फैक्ट्री एस्टैब्लिश की थी, ये वाला स्टेटमेंट यहाँ रॉन्ग हो जाता है। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर क्या आएगा, 1 एंड 2 ओनली। तो 1 एंड 2 इसका मतलब क्या है, ये वाला स्टेटमेंट आपका करेक्ट है, ठीक है। First A is your correct option, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में according to Kautilya's Arthashastra which of the following are correct, आपको ये बताना है कौटिल्य के अर्थशास्त्र के हिसाब से इनमें से कौन सा सही है। A person could be slave as a result of judicial punishment, पहला ऑप्शन है।
एक किसी एक व्यक्ति को जब कोई सजा दी जाती है न्याय व्यवस्था के तहत, तो आ, उसे एक स्लेव बना के रखा जा सकता है, एक दास बनाने की सजा जो है वो दी जा सकती है, किसी का दास बनने के लिए जो है वो सजा दी जा सकती है। दूसरा कहता है if a female slave bore her master a son she was legally free. अगर कोई महिला दासी है और वो अपने जो जिनकी वो दासी है उनके लिए एक, एक सन जो है वो पैदा कर देती है, ठीक है, तो फिर वो लीगली फ्री हो जाएगी। दूसरा ऑप्शन ये कहता है। तीसरा कहता है if a son born to female slave was fathered by her master, the son was entitled to legal status of master's son. अगर एक दासी अपने ज-, अ, मालिक को जो है एक, अ, बेटा दे देती है तो वो बेटा जो है उसके पास जो है वो, वो, वो बेटा जो है वो उस फादर का लीगल सन कहलाएगा या उस मास्टर का लीगल सन कहलाएगा, ठीक है। तो अर्थशास्त्र के हिसाब से ये तीनों ही स्टेटमेंट्स जो हैं वो सही है, ठीक है। तो पहला वाला कि भाई, आ, किसी को सजा के रूप में जो है एक दास, आ, बनाया जा सकता है किसी, एक मास्टर का, तो बिल्कुल सही है। दूसरा कि अगर कोई फीमेल स्लेव, कोई दासी जो है अगर अपने मास्टर को एक, एक बेटा दे देती है तो फिर वो लीगली जो है वो फ्री हो जाएगी। तीसरा, अगर एक फीमेल स्लेव से एक, अ, अ, बेटा पैदा होता है तो उस बेटे को उस मास्टर का लीगल सन जो है वो माना जाएगा। तो तीनों ही ऑप्शन जो है आपके करेक्ट है। तो one, two and three is your correct answer, ठीक है। तो चलते हैं आगे नेक्स्ट। अब नेक्स्ट ऑप्शन, नेक्स्ट जो है वो क्वेश्चन, ये देखो, ये भी फिर से अब पेयर्स मैच करने वाला है। इसमें भी ऐसे ही पूछा गया कि एक पेयर करेक्ट है, दो पेयर करेक्ट हैं, या सारे पेयर्स करेक्ट हैं, या, आ, तीन पेयर करेक्ट हैं, ठीक है। तो ये, ये ऑप्शंस डाले गए हैं यहाँ पे। तो अब आप देखो एक बार, एक बार क्वेश्चन पे नजर डालते हैं। इसमें दी हुई है अशोका के समय की मेजर रॉक एडिक्ट्स, ठीक है। अशोका के समय की रॉक एडिक्ट्स धौली, एरागुड़ी, जोगड़ा और कलसी, ठीक है। दूसरी तरफ इनकी लोकेशन दी हुई है, मॉडर्न डे लोकेशन किस स्टेट में ये लाई करते हैं, ठीक है। आपको बताना है कितने पेयर्स करेक्टली मैच्ड है। अब मैं आपको इसमें करेक्ट पेयरिंग बता देता हूं या जो, जो होनी चाहिए थी। धौली उड़ीसा में है, बिल्कुल सही है, धौली उड़ीसा में है। इरागुड़ी आंध्र प्रदेश, ये भी बिल्कुल सही है। जौगड़ा मध्य प्रदेश में, रॉन्ग है जी, जौगड़ा जो है वो आपका उड़ीसा में है, जौगड़ा। और कलसी, कलसी जो है ये भी रॉन्ग है, ये हिमाचल प्रदेश में है। तो करेक्ट कितने हुए? पहले दो पेयर्स करेक्ट हुए, only two pairs are correct, इसमें आपका करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है जी। चलिए ये, ये मेजर रॉक एडिक्ट्स हैं जो अशोका ने जो है पत्थरों पे जो है वो कुछ लिखवाया था, बहुत सारी चीज़ें जो है वो लिखवाई थी। तो अशोका के ये जो रॉक एडिक्ट्स हैं वो भारत में अलग-अलग स्थानों से पाए जाते हैं और कहाँ-कहाँ है, किस किस स्टेट में है, ये आपको जो है हमेशा जो है ये, ये, ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है। पहले कुछ साल पहले तक तो ना Ashoka pillar edicts, rock edict से कोई ना कोई सवाल पूछा ही जाता था, बीच में कुछ साल नदारद रहा तो ऐसा लगने लगा कि ये कुछ लेस इंपॉर्टेंट है, लेकिन इंपॉर्टेंट है ये। अब ये देख लो, इस क्वेश्चन ने यहाँ पे जैसे इसको डाला गया तो ये साबित हो गया कि ये वाला टॉपिक जो है काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, फिर से देखो लास्ट वाला क्वेश्चन भी आप कह सकते हो कि Indian history art and culture से था, ये भी आर्ट एंड कल्चर से है। तो ये देखो, कंसीडर द फॉलोइंग पेयर, फिर से पेयरिंग वाला एक क्वेश्चन है। नानुका एक किंग है, तो वो किस वंश से या किस डायनेस्टी से ताल्लुक रखते थे? जयशक्ति जो है, अब, अब देखो यहाँ पे सामने जो है वो उनके एक डायनेस्टी का नाम लिखा हुआ है, जैसे नानुका के आगे लिखा चंदेला और जयशक्ति के आगे परमार डायनेस्टी, नागभट्टा के आगे गुज्जर प्रतिहारा, भोजा के आगे राष्ट्रकूटा। आपको बताना कितने पेयर्स करेक्टली मैच्ड है। मैं आपको बता देता हूँ कौन एक्चुअली नानुका चंदेला डायनेस्टी से है, बिल्कुल सही है ये, ठीक है, चंदेला डायनेस्टी के एक रूलर थे, बिल्कुल सही जवाब है। जयशक्ति परमार वंश से थे, ये रॉन्ग है, परमार से नहीं थे, ये चंदेला से थे, ये भी चंदेला वंश से थे, ये परमार वंश से नहीं थे। नागभट्टा गुज्जर प्रतिहारा से थे, ठीक है, नागभट्टा गुज्जर प्रतिहारा से थे, बिल्कुल सही है। भोज, राजा भोज, ये वही है राजा, कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली, मालवा प्रदेश के राजा। और राष्ट्रकूटा डायनेस्टी थे, से थे नहीं, बिल्कुल मालवा के राजा है तो राष्ट्रकूटा कैसे होंगे, तो राष्ट्रकूटा नहीं है। तो इसका आंसर है, आ, वैसे तो इसको आप गुज्जर प्रतिहार कह सकते हो, गुज्जर प्रतिहार वंश के हैं ये, लेकिन गुज्जर प्रतिहार में आगे जो है परमार जो है उसकी एक डिवीजन है, उससे ताल्लुक रखते हैं जो जय शक्ति के आगे लिखा हुआ है, ठीक है। तो एग्जैक्टली तो परमार से है, लेकिन गुज्जर प्रतिहार की एक शाखा, ठीक है। तो सही ऑप्शन हुआ फर्स्ट और थर्ड, ठीक है। तो फिर दोबारा से इसमें only two pairs are correct, ठीक है। तो इसमें पूछा गया था कितने पेयर्स करेक्ट हैं, तो only two pairs are correct. Next पे आ जाते हैं।
Which of the following statements about Sangam literature in South India is correct? तो संगम लिटरेचर के बारे में चार जो है कथन यहाँ पे कहे गए हैं। पहला कहता है साहब कि Sangam poems are devoid of any reference to material culture. मतलब कहते हैं कि संगम पोएम्स में ना किसी भी तरीके के मटेरियल कल्चर को कहीं पे भी नहीं दर्शाया गया था, लेकिन ऐसा नहीं है भाई। क्यों? क्योंकि संगम पोएम्स में अच्छे खासे राजाओं के महलों के बारे में जो है बखान किया जाता था। तो मटेरियल कल्चर क्या है, किसी भी तरीके के सुख या भोगने की जो वस्तु या किसी भी चीज़ के बारे में उसमें नहीं बताया गया था, ऐसा नहीं है। बहुत सारी चीज़ें थी जिनसे पता लगता है कि मटेरियलिस्टिक कल्चर को वो एंडोर्स करते थे। ठीक है, दूसरा, the social classification of varna was known to Sangam poets. अब देखो, संगम पोएट्स द्रविडियन कल्चर, ज़्यादातर इसमें संगम एज के जो जो साउथ इंडिया के उसमें वर्ण व्यवस्था का जिक्र कहीं नहीं मिलता पोएम्स में। ठीक है, जो क्लासिफिकेशन है है ज़रूर, लेकिन संगम पोएम्स में कहीं ज़्यादा ऐसे कोई क्लासिफिकेशन जो है वो देखने को नहीं मिलती। तो ये वाला जो है ये भी एक इनकरेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। पहला भी इनकरेक्ट है, ठीक है, दूसरा भी इनकरेक्ट है। और Sangam poems have no reference to warrior ethic. तीसरा कहता है संगम पोएम्स में एक एक जो क्षत्रिय या वॉरियर, क्षत्रिय तो नहीं कहेंगे, क्षत्रिय तो खैर आर्य व्यवस्था में कहा जाता था, वॉरियर जो योद्धा है उसके लिए कोई एथिक्स मेंशन नहीं है कि भाई किस स्थिति में उसे किस तरीके का बिहेव करना चाहिए, दुश्मन के पास हथियार नहीं है तो क्या करना चाहिए, ये सब। लेकिन एक्चुअली क्या है कि मेंशन है, संगम पोएम्स बहुत बार जो है ये मेंशन करती है कि एक वॉरियर के क्या एथिक्स होने चाहिए जब वो युद्ध भूमि में जाता है। तो ये वाला ऑप्शन भी आपका गलत हो गया। तो बचा क्या, लास्ट ऑप्शन। तो ये क्या है, Sangam literature refers to magical forces as irrational. तो संगम फोर्सेस जो है मैजिकल फोर्सेस को इरेशनल मानती है। ठीक है, तो बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ये वाला स्टेटमेंट करेक्ट है। ठीक है, तो डी इसमें आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है जी, चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट है, ये तो थोड़ा आसान सा है, बहुत कम ऐसे हैं जिसमें कॉम्प्लेक्स स्टेटमेंट्स नहीं है, डायरेक्ट आंसर है। एक तो मेडिवल हिस्ट्री से पूछा गया था कुलादरा वाला क्वेश्चन, और ये भी मेडिवल हिस्ट्री से ही एक और क्वेश्चन है। देखो मेडिवल हिस्ट्री के कितने सारे क्वेश्चन जो है वो देखने को मिल रहे हैं। Yoga Vasishtha was translated into Persian by Nizamuddin Panipati during the reign of. तो योग वशिष्ठ जो है एक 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 वर्क था और इसको पर्शियन भाषा में ट्रांसलेट किया था निजामुद्दीन पानीपति ने किसके समय पे, ठीक है। तो इसका डायरेक्ट आंसर है अकबर के समय पे उन्होंने ऐसा किया था, ठीक है। तो ये तो एक तरीके से कंटेम्प्ररी फाइंड आउट करने का था कि किसके कंटेम्प्ररी थे और किस समय पे इन्होंने ये काम किया। ठीक है, तो इसमें आंसर करेक्ट है आपका अकबर। कंटेम्प्ररी होता समकालीन, एक ही समय पर हुए जो घटनाएँ हैं वो कंटेम्प्ररी कहलाती हैं। Next, the world second tallest statue in sitting pose of Ramanuj. ठीक है, रामानुज का एक स्टैचू जो है वो सिटिंग पोज में, इसका प्रधानमंत्री मोदी ने रिसेंटली उद्घाटन किया हैदराबाद में। ठीक है, और फिर आ, इसमें देखो, लेकिन सवाल वहाँ से नहीं पूछा गया, उद्घाटन से नहीं पूछा गया या करंट का क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चन हिस्ट्री का ही है। कैसे पूछा गया कि which of the following statement correctly represents the teaching of Ramanuj. Ramanuj की टीचिंग्स को इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही तरीके से दर्शाती है? देखो शुरू में लगेगा बात हो रही है करंट अफेयर्स की, शायद अब कुछ करंट अफेयर्स का सवाल पूछा जाएगा, लेकिन आगे उन्होंने पूछ लिया हिस्ट्री से सवाल। The best means of salvation was devotion. तो एक तरीके से पहला स्टेटमेंट कहता है कि सेल्वेशन का जो है सबसे सही तरीका था डिवोशन। ठीक है, सेल्वेशन हासिल करने का या मोक्ष हासिल करने का सबसे सही तरीका है डिवोशन। दूसरा है Vedas are eternal, self existent and wholly authoritative. देखो दूसरी स्टेटमेंट कह रही है कि वेदास जो हैं, अब देखो वैसे इत, इतना ज्यादा हम क्यों जाएँ, इतना ज्यादा डिटेल में इसमें जाने की जरूरत है नहीं, क्योंकि इसमें पहला ही ऑप्शन करेक्ट है, पहला ही ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, तो डिवोशन जो है, रामानुज जो है, रामानुज का जो पूरा फोकस था वो कहते ही थे डिवोशन जो है वो सबसे सुप्रीम है और किसी भी तरीके का सिद्धि हासिल करने के लिए या फिर मोक्ष हासिल करने के लिए डिवोशन ही बेस्ट मीन्स है। तो क्योंकि ऑप्शन इसमें क्या है, ये डायरेक्ट ऑप्शन है, पहला करेक्ट है तो इसमें ऐसा तो है नहीं कि ये वाला करेक्ट है ये वाला रॉन्ग है, तो इसमें तो सीधा है, पहला वाला करेक्ट है, इतनी नॉलेज हमारे लिए इनफ है, और ये है तो हमें ज़्यादा यूपीएससी के पेपर में समय गंवाने की ज़रूरत नहीं है। आप ज़्यादा ऑप्शंस पे ना जाइए, अगर आपको समझ आ गया है, एक ही ऑप्शन आपको पता है, आप श्योर हैं उसी पे, तो वहीं पे आंसर लगाइए, बाकी का पढ़ना आपके लिए समय गंवाने वाली बात हो जाती है। ठीक है, तो इतना ज़्यादा पढ़ने की हमें इसकी ज़रूरत नहीं है बाकी सारे ऑप्शंस को। ठीक है, तो पहला ही इसमें करेक्ट है। नेक्स्ट, फिर देखो, फिर प्रधानमंत्री मोदी की बात। Prime Minister recently inaugurated new circuit house near Somnath temple. Somnath मंदिर गुजरात के नजदीक वेरावल में प्रधानमंत्री मोदी ने जो है एक उद्घाटन किया नए सर्किट हाउस का। अब सवाल फिर से, which of the following statements are correct regarding Somnath temple. तो मतलब अब ये देखो, अब फिर सवाल यही पूछ लिया कि सोमनाथ मंदिर से जुड़े हुए इनमें से कौन से कथन सत्य हैं। अब सिंपली देख लो, फिर से बोला प्रधानमंत्री मोदी का नाम, लोगों को लगेगा फिर से करंट अफेयर्स पूछने जा रहे हैं, लेकिन अगली स्टेटमेंट में वो गुलाटी मारते हैं और अब पूछते क्या है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। Somnath temple is one of the Jyotirlinga shrines. हाँ बिल्कुल, बारह ज्योतिर्लिंग्स में से एक है सोमनाथ टेंपल, और शुरुआती समझा जाता है, सबसे शुरुआती, ठीक है। तो ये आपका करेक्ट आंसर है, करेक्ट मतलब ऑप्शन तो ये जिसमें होगा। अब ये तो, लेकिन अगर आप इसमें देखो, अगर इतना ही पता है आपको, तो वन में भी है, ए में भी है, सी में भी और डी में भी है वन, ठीक है। दूसरा कहता है a description of Somnath temple was given by Al Biruni. तो अल बरूनी जो है, ये इन्होंने किताब उल हिंद लिखी थी भारत के बारे में, महमूद गजनी के साथ भारत आए थे। और हाँ, जब महमूद गजनी ने डिस्ट्रॉय किया था, सोमनाथ टेम्पल डिस्ट्रॉय किया था और लूटपाट की थी, उसके बाद अल बरूनी ने उसके पूरी जो है उसके बारे में एक, एक पूरा जो है डिस्क्रिप्शन दिया था अपनी किताब में। तो हाँ, ये बिल्कुल सही है, ये वाला भी ऑप्शन सही है। तीसरा ऑप्शन, तीसरा है Pran Pratishtha of Somnath temple, installation of present day temple was done by president Sarvepalli Radhakrishnan. Sarvepalli Radhakrishnan ये सेकंड प्रेसिडेंट थे भारत के और फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट थे, और यही थे जिनके नाम से टीचर्स डे मनाया जाता है। लेकिन इस सवाल में क्या है कि सोमनाथ टेम्पल, जो मॉडर्न डे सोमनाथ टेम्पल की जो बिल्डिंग है, क्योंकि सोमनाथ टेम्पल कई बार बनाया गया, कई बार तोड़ा गया, और सोमनाथ टेम्पल जो मॉडर्न डे है, जो अभी जो बिल्डिंग खड़ी है, इसकी प्राण प्रतिष्ठा जो है वो किसने की थी, वहां पे जो है वो मूर्ति स्थापना किसने की थी, तो वहां पे की थी जो हमारे पहले राष्ट्रपति थे, first president doctor Rajendra Prasad ने। उस समय ये वाइस प्रेसिडेंट थे, बाद में ये प्रेसिडेंट बने, ठीक है। लेकिन इसमें यहाँ पे थोड़ा चालाकी से ना यहाँ पे नाम बदल दिया गया है, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का नाम दे दिया गया है, लेकिन यहाँ पे आना चाहिए था प्राण प्रतिष्ठा की किसने थी, वो की थी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने, पहले राष्ट्रपति जो हमारे थे। तो ये वाला ऑप्शन आपका गलत हो गया, ठीक है। तो ये यहाँ पे गलत हो गया, तो वन एंड टू इसमें आपका करेक्ट आंसर आ गया, वन एंड टू इसमें आपका करेक्ट, ठीक है। चलो चलिए आज के लिए इतना ही, और मैंने सभी सवाल जो है कोशिश की है कि आपको सही तरीके से समझा पाऊँ, और उम्मीद करते हैं कि आप हिस्ट्री में जो है आ, पूरी कोशिश करोगे और हिस्ट्री को, वैसे देखो हिस्ट्री मनोरंजक है और ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है इसके सवालों को हल करना, लेकिन आप अपनी तैयारी में जो है आपको इस, इस सब्जेक्ट को कितना इंटरेस्ट से पढ़ते हो ये डिपेंड करता है। आप, आपके लिए अगर इसमें जो है ना सिर्फ फैक्ट्स रट रहे हो आप, तो ये कभी भी आपको हिस्ट्री जो है वो मेरे हिसाब से तो आप कभी भी इसको समझ नहीं पाओगे, कभी भी इसकी, इसकी जो बारीकियों को वहां तक पहुंच ही नहीं पाओगे, क्योंकि इसमें मैथमेटिक्स बहुत कम है।
ठीक है? जो है ना मैथमेटिक्स बहुत कम है टू प्लस टू फोर नहीं होगा आपका। तो आप क्या है कि आप तुक्के भी नहीं लगा पाओगे आसानी से अगर आप पूरी प्योर नॉलेज नहीं रखते इसकी। तो इसको अगर आपको नॉलेज गेन करनी है तो आपको इस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट बनाना पड़ेगा, क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंसेस को समझना पड़ेगा। उसके अलावा आपको जो है आर्ट, लिटरेरी फैक्ट्स जो है इन सब की समझ रखने के लिए भी जो है ना आस, जो उसके आसपास की जो स्टोरीज हैं और उसके आसपास के जो और भी सारी चीज़ें हैं, कल्चर्स, ट्रेडिशंस, और ये सब चीज़ें समझनी पड़ेंगी, ठीक है। तो हिस्ट्री जो है बहुत मज़ेदार सब्जेक्ट है और जब इसके सवाल ज़्यादा आते हैं तो मुझे तो बहुत अच्छा लगता है कि यूपीएससी इससे ज़्यादा सवाल पूछ रहा है। और क्योंकि हिस्ट्री के बारे में जानने से कई चीज़ों का फ़र्क पड़ता है। हिस्ट्री के बारे में जानने से जो है आप एक बेहतर व्यक्ति बनते हैं, आपकी समझ बहुत विषयों पे अच्छी हो जाती है, इसीलिए शायद यूपीएससी ने हिस्ट्री को रखा भी है। तो सवाल पूछे जाने चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही करते हैं और फिर मिलते हैं। नमस्कार।